नमस्कार दोस्तों, welcome to swingtrade. आज हम बात करेंगे नेस्ले इंडिया कंपनी के बारे में। इस कंपनी का डिटेल एनालिसिस करेंगे और आज के दिन में ये स्टॉक में तीन परसेंटेज तक का गिरावट देखने को मिला है। तो अभी ये कौन सा लेवल पे हमें बाय करना चाहिए, लॉन्ग टर्म के लिए बाय करना चाहिए तो फिर swingtrade के लिए बाय करना चाहिए, इस वीडियो में हम बात करेंगे। वीडियो शुरू करने से पहले आप सबको जरूर रिक्वेस्ट करना चाहूँगा, पहली बार अगर आपने इस चैनल पर विजिट किए हैं चैनल को तो जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए, उसके साथ में बेल आइकन को भी प्रेस करके रख लीजिए ताकि आने वाला वीडियो का नोटिफिकेशन आपको टाइमली मिल सकता है। चलिए स्टार्ट करते हैं video without wasting time. Friends, अगर देखेंगे आज के दिन में यहाँ पे 2.89% का गिरावट देखने को मिला है, जो कि 522 पॉइंट्स का। इस हिसाब से अगर हम बात करेंगे यहाँ पे निफ्टी में तो एक फ्लैट रहा है। सुबह सुबह निफ्टी बहुत बढ़िया से तेजी दिखा रहा था, उसके बाद में ओवरऑल क्लोजिंग पे फ्लैट रहा है। अगर हम बात करेंगे यहाँ पे आज के दिन में 63,000 क्वांटिटी ट्रेडिंग हुआ है, उसी के साथ में 29,000 क्वांटिटी यहाँ पे डिलीवरी उठाया गया है, जो कि 46% का डिलीवरी है फ्रेंड्स। उसी के साथ में कंपनी का अगर रिजल्ट के बारे में बात करेंगे, कंपनी ने रिजल्ट भी पोस्ट किया पिछले मंथ में, तो उस हिसाब से कंपनी का अगर मार्केट कैप के बारे में बात करेंगे 1,69,000 करोड़ का मार्केट कैप है, जो कि दिग्गज कंपनी है एफएमसीजी सेक्टर में। उसी के साथ में अगर हम स्टॉक का पी के बारे में बात करेंगे, 73 पी पे स्टॉक अभी ट्रेडिंग हो रहा है, जो कि प्रीमियम वैल्यूएशन है। उसी के साथ में आरओसी के बारे में अगर बात करेंगे, 147 का आरओसी है और लो डेट कंपनी है। कंपनी का ऊपर डेट के बारे में बात करेंगे तो 0.13 है। और स्टॉक का अगर ऑल टाइम हाई की बात करेंगे, यहाँ पे 20,600 स्टॉक का ऑल टाइम हाई है। स्टॉक बिल्कुल अभी 3000 रुपये करेक्शन पे मिल रहा है, जो कि 17,600। तो अभी अगर हम इस कंपनी के बारे में यहाँ पे जाके देखते हैं, अभी रिजल्ट पोस्ट किया है कंपनी ने, तो कंपनी का जो रिजल्ट में यहाँ पे अगर हम सेल्स के बारे में बात करेंगे 3981 करोड़ का यहाँ पे सेल्स देखने को मिला है। अगर ईयर ऑन ईयर देखेंगे तो थोड़ा सा यहाँ पे सेल्स इंक्रीज हुआ है, लेकिन उसी के साथ में अगर नेट प्रॉफिट के बारे में बात करेंगे तो यहाँ पे 602 करोड़ का नेट प्रॉफिट देखने को मिला है, मिला था जो कि मार्च 2021 को। लेकिन अगर हम ये अभी देखते हैं तो यहाँ पे 595 करोड़ का यहाँ पे नेट प्रॉफिट देखने को मिला है, जो कि थोड़ा सा डिक्लाइन रहा है, अराउंड वन पॉइंट समथिंग वन से टू परसेंट तक यहाँ पे डिक्लाइन रहा है। तो उस हिसाब से अगर हम बात करेंगे क्वार्टर ऑन क्वार्टर में, तो क्वार्टर ऑन क्वार्टर में यहाँ पे अगर हम देखते हैं तो यहाँ पे नेट प्रॉफिट में इंप्रूवमेंट नजर आया है। लास्ट चार क्वार्टर में अगर हम देखेंगे तो यहाँ पे नेट प्रॉफिट इक्कीस सौ सैंतीस करोड़ का नेट प्रॉफिट देखने को मिला है। उसी के साथ में अगर हम बात करेंगे सेल्स के बारे में, पंद्रह हज़ार सेवेंटी नाइन करोड़ का यहाँ पे सेल्स देखने को मिला है। उसी के साथ में कंपनी का अगर बैलेंस शीट जाके देखते हैं फ्रेंड्स, तो यहाँ पे रिजर्व तो कंपनी का हमेशा ग्रोइंग होते जा रहा है, बहुत बढ़िया है, जो कि 1988 करोड़ का कंपनी के पास में रिजर्व है। उसी के साथ में ओनली 266 करोड़ का बोरोइंग है। तो इस हिसाब से अगर कंपनी का हम प्रमोटर होल्डिंग के बारे में बात करेंगे तो 62.76% प्रमोटर के पास में होल्डिंग है। उसी के साथ में एफआई के पास में 12% का होल्डिंग है और डीआई के पास में 8.6% का होल्डिंग है। डीआई ने अभी यहाँ पे थोड़ा सा खरीदारी किया है।
ये मार्च का क्वार्टर में। उसी के साथ में अगर हम पब्लिक के बारे में बात करेंगे, पब्लिक के पास में 16.62 परसेंटेज का पब्लिक के पास में है। फ्रेंड्स अगर अभी जाके हम चार्ट पे देखते हैं, मैंने इससे पहले भी एक बार स्टॉक को चर्चा किया है स्टॉक के बारे में, उससे पहले भी कई बार हमने चर्चा किया है। तो इस हिसाब से अगर हम बात करेंगे, यहाँ पे आरएसआई का जो लेवल है 41 का, यहाँ पे अराउंड 40 के लेवल पे आरएसआई आ चुका है, ठीक है। उसी के साथ में स्टॉक अभी 100 डे का मूविंग एवरेज के नीचे है और 200 डे मूविंग एवरेज के नीचे ट्रेडिंग हो रहा है। तो यहाँ पे अगर हम बात करेंगे, पहले भी मैंने आपको बताया था इस लेवल पे जब स्टॉक चल रहा था, मैंने आपको बताया था कि एक बहुत बढ़िया लेवल है, इस लेवल पे बाय कर सकते हैं। तो अभी स्टॉक उसी लेवल तक आ रहा है, ठीक है। अगर आपको इसमें पोजीशन बनाना है फ्रेंड्स, ये जो लेवल है ना, ये लेवल तक जरूर मेरे हिसाब से इंतजार करना चाहिए। अगर आप इंतजार करना चाहते हैं कंजर्वेटिव मोड में तो इंतजार कर सकते हैं, अगर अभी से आप एक्यूमुलेट करना चाहते हैं तो भी कर सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो यहाँ पे अगर हम बॉटम के बारे में, सॉरी सपोर्ट के बारे में बात करेंगे, स्टॉक का जो सपोर्ट है 16,800 से लेकर 900 का लेवल तक आप बाय कर सकते हैं, ठीक है। जो कि sixteen hundred nineteen, sixteen hundred, sixteen thousand nineteen hundred level से अगर आप इस स्टॉक में पोजीशन बनाते हैं तो आपको रिस्क ज़्यादा नहीं है, क्योंकि इसका जो मेन सपोर्ट है तो मेन सपोर्ट यहाँ पे बन के आता है, यहाँ पे स्ट्रांग सपोर्ट है 16,250 का लेवल स्ट्रांग सपोर्ट है। तो वहाँ तक का अगर हम रिस्क के बारे में बात करेंगे तो अभी के लेवल से अगर हम रिस्क के बारे में बात करेंगे, अभी जिस लेवल पे स्टॉक ट्रेडिंग हो रहा है तो यहाँ पे जो रिस्क है यहाँ पे सेवन परसेंटेज तक का है। लेकिन अगर आप इस लेवल पे बाई करते हैं जो कि 16,900 का लेवल से, तो आपको 3.7 परसेंटेज तक का रिस्क है। लेकिन अगर अगर रिवार्ड की बात करेंगे तो यहाँ पे आपको रिवार्ड बहुत अच्छा रिवार्ड है जो कि 22 परसेंटेज का रिवार्ड है, ठीक है। और फंडामेंटली बहुत स्ट्रॉन्ग स्टॉक है, तो इसमें हमें कोई पैनिक करने की जरूरत नहीं है। अगर आपके पोर्टफोलियो में तो आपको होल्ड करना चाहिए। तो इस स्टॉक में अगर आप इसी लेवल पे बाय करेंगे तो आपका टारगेट 22 परसेंटेज का गेन मिल सकता है, जो कि विद इन सिक्स मंथ में अचीव हो सकता है। अगर सिक्स मंथ्स में भी नहीं होता है, फिर भी अगर नाइन मंथ्स में भी हो जाता है, एक साल में भी हो जाता है, तो बहुत बढ़िया है, क्योंकि कंपनी फंडामेंटली बहुत स्ट्रांग है। अगर कंपनी का पुराना ट्रैक रिकॉर्ड भी देखेंगे तो यहाँ पे 10 साल में 14 परसेंटेज सी का रिटर्न दिया है और 5 साल में 21 परसेंटेज का सी का रिटर्न दिया है, 3 साल में 19 परसेंटेज सी का कंपनी ने रिटर्न दिया है। उसी के साथ में मैं और एक चीज़ बताना चाहूँगा फ्रेंड्स, ठीक है, कोई भी कंपनी में आप इन्वेस्टमेंट करते हैं ना, उसका सारे डिटेल एनालिसिस जरूर सीख लीजिए, उसी हिसाब से आप किसी भी कंपनी में एंट्री करेंगे। कंपनी लो डेट कंपनी होना चाहिए, कंपनी का आर ओ सी अबव 15 होना चाहिए, उसी के साथ में प्रमोटर के पास में एक स्ट्रॉन्ग हैंड्स में होल्डिंग होना चाहिए, और उसी के साथ में आप अगर देखेंगे ब्लू चिप स्टॉक में अगर एंट्री लेते हैं तो बहुत बढ़िया है, ठीक है। उसी के साथ में आपको क्या करना है, सही लेवल पे बाय करना है। किसी भी स्टॉक को अगर आप बॉटम पे या तो फिर किसी स्ट्रैटेजी के बेसिस पे लो पे बाय करते हैं तो वहाँ पे आपको रिस्क रिवार्ड रेशियो सही होता है। स्टॉक जब मोमेंटम में होता है उस टाइम पे अवॉइड करना चाहिए, लेकिन अभी तो हमें मोमेंटम में नहीं है ना, अभी बहुत बढ़िया सा टाइम पे चल रहा है, तो अभी ये लेवल पे आप एंट्री करेंगे, ये टारगेट लेके चलेंगे। मैं क्यों बोल रहा हूँ, उसके पीछे का और एक कंपनी का टारगेट भी है। अगर आप आके देखेंगे तो यहाँ पे accumulate Nestle India target of 19,472, ये कौन दिया है, के आर चौकसी, तो यहाँ पे ये ब्रोकिंग हाउस का भी टारगेट है नाइनटीन हंड्रेड फोर सेवेंटी टू तक लेके चल सकते हैं, ठीक है, जो कि बहुत बढ़िया सा टारगेट अभी है। तो इसी हिसाब से अगर मैं भी उस टारगेट की बात कर रहा हूँ तो मैं स्टॉक का ऑल टाइम हाई की बात कर रहा हूँ जो कि ट्वेंटी थाउजेंड सिक्स हंड्रेड का लेवल है। ये सब कंपनी में कोई प्रॉब्लम नहीं है फ्रेंड्स, बहुत बढ़िया कंपनी है, इसमें आपको बिल्कुल स्ट्रांग हैंड में होल्डिंग है, तो आप ये स्टॉक को कंसिडर कर सकते हैं। लेकिन फ्रेंड्स कोई भी स्टॉक में आप पोजीशन बना रहे हैं तो आपका फाइनेंशियल एडवाइजर से ज़रूर सलाह ले लीजिए, तो उसी बेसिस पे आपको पोजीशन बनाना है। इसमें मेरा कोई बाइंग और सेलिंग का रिकमेंडेशन नहीं है फ्रेंड्स। अगर ये वीडियो आपको पसंद आया वीडियो को जरूर लाइक कीजिए, फ्रेंड्स के साथ में शेयर कीजिए। अगर चैनल पे नया है चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए। उसके साथ में अगर आप कुछ सीखना चाहते हैं थोड़ा सा टाइम लगा के, तो यहाँ पे फ्रीली आप सीख सकते हैं। देखिए यहाँ पे अगर आप आएंगे तो ये स्क्रीनर वाला इस पे यहाँ पे सारे वीडियो है। यहाँ पे स्क्रीनर पे कैसे हम अच्छे से स्टॉक को सिलेक्शन करते हैं, जी टी टी ऑर्डर कैसे लगाते हैं, मूविंग एवरेज स्ट्रैटेजी कैसे हम ये करते हैं, और ट्रेडिंग व्यू में मूविंग एवरेज कैसे सेट करते हैं, उसी के साथ में आर एस आई स्ट्रैटेजी क्या होता है, कैसे हम आर एस आई कौन सा लेवल पे बाई करना चाहिए, कौन सा लेवल पे सेल करना चाहिए, उसका सेटिंग क्या है, और यहाँ पे सपोर्ट और रेजिस्टेंस कैसे ड्रॉ करते हैं, सारे चीज़ आप सीख सकते हैं। swingtrade के लिए कैसे एक अच्छा सा स्टॉक को सिलेक्शन करते हैं, मार्केट में जो को कैसे स्टडी करते हैं, ये सारे अगर वीडियो आप एक दिन अगर टाइम लगा के थोड़ा सा देख लेंगे ना तो आपका बहुत बढ़िया सा एक्सपीरियंस हो जाएगा, ताकि आपका पोर्टफोलियो में कोई एक गलत स्टॉक नहीं रह सकता है, ठीक है। तो ये पहला चीज़ है, आपका पोर्टफोलियो में गलत स्टॉक नहीं रहना चाहिए। चाहे एक अच्छा स्टॉक छूट जाए लेकिन एक गलत स्टॉक आपका पोर्टफोलियो में नहीं रहना चाहिए। अगर ये वीडियो आपको पसंद आए वीडियो को तो जरूर लाइक कीजिए, फ्रेंड्स के साथ में शेयर कीजिए। अगर चैनल पर नया है चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो को लाइक जरूर कीजिए, आपका एक लाइक मेरा मोटिवेशन भी बिल्ड करता है। Thank you very much friends for watching this video.